हेलो दोस्तों आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज की इस वीडियो में आपको बताने हो रियल मी नर्जू N55 में किस तरह से स्मार्ट स्लाइडर आप सेट कर सकते हैं अपने मोबाइल के अंदर नमस्कार दोस्तों मैं हुआ रोज आप देख रहो टेक्निकल आर्जियम दोस्तों आज हम आपको बताने हो लगा हुए स्मार्ट शाइड बार के बारे में अगर आप अपने मॉबाइल के स्क्रीन पर चाहते हो अपनी साइड़ बार को ओपिन कर सकते हैं अगर अपने के screen पे और उसमें phone memory का option आजाएगा चार पांच और भी option आपके mobile के screen पे sidebar आप जैसे open करते हो तो आपके mobile के screen पे show करना शुरू हो जाएगा बहुत सारे option इसमें दिया हुआ है और जितना चाहे उतना option आप इसके अंदर add कर सकते एड करने का भी option आता है फिर आप अपने screen पे अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं और जो चाहे ओ कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों आपको अपने mobile का setting open करना होगा setting open करने के बाद नीशे slide करेंगे तो वहां आपको मिलेगा conventional tool के अंदर आपको मिल जाएगा sidebar का option दोस्तों चलिए आपको लेकर मॉबाइल के सेटिंग में और वहां से आपको बताते किस तरह से आपको अपने mobile में conventional tool में आना है और किस तरह से आपको अपने mobile में setting करना है चैनली दोस्तों यह रहा convention tool एक बर और देख लीजिए कर्बेंशनल टूल है और नीसे देखने सबसे लाक्त में अ ये on the smart sidebar यह समार्ट साइड बार है जिसमें निचे से आपको ok कर लेना है और तीनौ और तरहे ने defenders डिया है और फिलाल मैं इसको off कर दिया हूँ फिर से on कर दे रहा हूँ और इस तरह से आपको भी अपने mobile में इसको on कर लेना है on करने के बाद आपके mobile में sidebar इसी परकार से काम करना शुरू हो जाएगा देख रहे हैं screen shot का दे रहा है बहुत सारा option इसके अंदर आपको मिल जाएगा लब ऐसे message कर रहे हो आपका sidebar हमेशा आपके screen पर रहेगा आप उसको इधर उदर जैसे चाहे अपने screen पर उससे set कर सकते हैं और भी अलग भी mode में उससे change कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएगी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और share कीजिए ऐसा ही वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे बहतरीन वीडियो एक बार कमेंट जरूर कीजिए मिलते दोस्तों next वीडियो में thank you so much